Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ gaav wali deshi sabji. आप में से बहुत से लोगों ने इसे कभी नहीं देखा होगा, कभी नहीं खाया होगा, क्योंकि ये जो सब्जी होती है वो नॉर्मली आपको मार्केट में नहीं मिलने वाली है। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आपको ये जो सब्जी होती है वो मिल सकती है। ये देखिए, ये इस तरह के होते हैं, ऐसे इनका जो ऊपरी पार्ट होता है थोड़ा सा नुकीला होता है, कांटे जैसे होते हैं, उसको हमें छीलना है। तो हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से छीलेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा ऊपर का हेड पार्ट कट करेंगे तो इसका जो ये छिलका है बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो इसमें आपको एक बात का ध्यान रखना है कि सॉफ्ट वाले ही यूज करना है। कानपुर में इसे Farfendua के नाम से जानते हैं। आप लोग इसे क्या कहते हैं और इसकी सब्जी बनाई है या नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसका जो ये नुकीला वाला पार्ट है, नीचे का टेल पार्ट, वो भी हम इस तरह से काट के निकाल देंगे। इसी तरीके से मैंने ये सारे Farfendua जो हैं वो छील के तैयार कर लिए हुए हैं। छीलने के बाद आप जब इस तरह से देखेंगे तो इसके ऊपर बहुत से फर जैसे लगे होते हैं। इसको निकालना बहुत ही टफ होता है थोड़ा सा, बट मैं आपको बहुत ही इजी प्रोसेस बताऊंगी तो बहुत ही आसानी से फर निकल जाते हैं। फिर इसके बाद जो इसकी सब्जी बनती है ना, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए, इस तरह से छीलने के बाद हम क्या करेंगे, इसे इस तरह की एक छलनी में डालेंगे। अगर आपके पास इस तरह की छलनी नहीं है तो नॉर्मल जो आटा छानने की छलनी होती है आप उसमें भी डाल करके इसे साफ़ कर सकते हैं। ऐसे थोड़ी देर आपको इसे शेक करना है, तो इससे क्या होगा कि इसके ऊपर जो फर लगे होते हैं वो नीचे आ जाते हैं। ये देखिए, हाथ से थोड़ा सा रगड़ दीजिए ऐसे करके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसके फर निकल जाएं। नॉर्मली गांव में इसे राख वगैरह से साफ़ करके बनाते हैं, बट ये वाला प्रोसेस मुझे सबसे इजी लगता है। ये देखिए, जब ऐसे करेंगे ना, आप देख पा रहे होंगे कितने सारे फर इकट्ठे हो गए। ये देखिए, इसे हमें फेंक देना है। और ये वाली प्रोसेस आपको कम से कम तीन से चार बार करना है। तो देखिए, फर्स्ट टाइम में थोड़े से ज़्यादा फर निकलेंगे, सेकंड टाइम में कम होंगे। ऐसे तीन चार बार आप कर लेंगे तो ये एकदम अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। ये देखिए, सेकंड टाइम में थोड़ा सा कम निकला है। वापस हम फिर से इसी तरीके से करेंगे तो तीन से चार बार इसे कर लीजिए तो ज़्यादा से ज़्यादा फर निकल जाएंगे। बाकी हम इसे वॉश करके निकाल देंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे चौथी बार इस तरह से किया हुआ है और बहुत ही थोड़े से निकले हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे एक बाउल में डालेंगे और इसके बाद हमें इसे वॉश करना है, ताकि जो भी थोड़े बहुत फर इसमें लगे रह गए होंगे तो धुलने से अच्छे से पानी के साथ निकल जाएंगे। ये देखिए, हाथ से थोड़ा सा रब करते हुए इसे अच्छे से साफ़ कर लीजिए। तो यहाँ पर हमने इसे साफ़ करके एक छलनी में निकाल के रख दिया हुआ है। अब गैस में हमने एक कढ़ाई रखी हुई है, इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। आप जिस भी कुकिंग ऑयल में सब्जी बनाते हैं वो डाल सकते हैं। एक चम्मच जीरा डालेंगे। सब्जी बहुत ही नॉर्मल तरीके से बनती है। दो चुटकी हींग डाली हुई है मैंने। सात से आठ कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे।
एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने फाइनली चॉप करके डाला हुआ है। अब हमें लहसुन और प्याज के सुनहरा होने तक इसे अच्छे से भूनना है। तो फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखेंगे और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए प्याज हमारी अच्छे से भून गई है। तो ये जो हमने Farfendua इस तरीके से छील करके धो के रखी हैं वो हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम थोड़ी देर भूनेंगे। नमक डाल देंगे थोड़ा सा, तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। ये देखिए इस तरीके से हम ये सब्ज़ी बनाते हैं। नॉर्मली मेरे गांव में जब ये सब्ज़ी बनती है तो इसी के साथ साथ हम एक दो तरोई के भी छोटे टुकड़े करके डाल देते हैं। तो ये देखिए ढक करके हमने इसे पकाया हुआ है। सात से आठ मिनट का टाइम लगा है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा दो चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, तीखी कम होती है, कलर अच्छा आता है। ये देखिए धीमी आंच में मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए सब्जी को भून लीजिए। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे खटास के लिए आमचूर पाउडर। इसमें टमाटर बिल्कुल भी नहीं पड़ता है। अगर आपके पास तरोई है तो आप छोटे टुकड़े में इसमें एक दो तरोई ज़रूर डालिएगा। मसाले के साथ हमने इसे ढक करके एक मिनट तक और कुक किया हुआ है। और ये लीजिए हमारी ये जो सब्जी है Farfendua की एकदम देसी गांव वाली सब्जी बनके तैयार है। अगर आप गांव में कभी जाते हैं और आपको ये मिल जाती है तो आप एक बार इस सब्जी की रेसिपी को इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। इस सब्ज़ी को बनाने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है क्योंकि इसका प्रोसेस जो है वो थोड़ा लंबा हो जाता है, बट कोई नहीं, अगर आप घर में आपके पास टाइम है तो आप भी इस सब्ज़ी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। गर्मा गर्म पूरी पराठे रोटी के साथ खाइए, बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ।